प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, साथियों नमस्कार। मैं हूँ प्राध्यापक शांतिलाल बिश्नोई और आप देख रहे हैं हिंदी का सबसे विश्वसनीय मंच SLB Hindi tricky YouTube channel. आज हम बात करेंगे कि कोरोना काल के कारण, कोविड नाइन्टीन के कारण जो कक्षाएँ बाधित हुई है, उसमें अधिकतर कक्षाओं के गृह कार्य की शुरुआत हो गई है, पाठ्यक्रम संशोधित कर दिया गया है। स्कूलें कब खुलेगी इसके बारे में अभी स्पष्ट कोई गाइडलाइन राज्य सरकार की ओर से जारी नहीं हुई है। इसी बीच पाठ्यक्रम संशोधन के बाद कक्षा आठ तक का गृह कार्य शेड्यूल पहले भी आ गया था, लेकिन अब माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने 10 दिसंबर 2020 को एक प्रेस नोट जारी करके कक्षा 9 से 12 के विद्यार्थियों हेतु गृह कार्य की रूपरेखा तय की है, इसके लिए निर्धारण किया है। इसके अंतर्गत क्या रहेगा, कक्षा 9 से 12 तक का गृह कार्य किस प्रकार रहेगा और इस गृह कार्य का आगे के लिए क्या सदुपयोग होगा, मतलब इस गृह कार्य को किस प्रकार मूल्यांकन का आधार बनाया जाएगा, तो इसके बारे में हम आज इस वीडियो में पढ़ेंगे और इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आप स्पष्ट देख रहे हैं कि कक्षा 9 और 12 के विद्यार्थियों हेतु, और वो भी गृह कार्य की बात है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय का निकला हुआ ये प्रेस नोट है जिसकी दिनांक 10/12/2020 है। तो इसमें सभी संस्था प्रधानों को, जो उच्च माध्यमिक, माध्यमिक, बालिका उच्च माध्यमिक या बालिका माध्यमिक स्कूल है, इनको इस आदेश के माध्यम से अवगत कराया और इसमें क्या लिखा है इसके बारे में हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें इसका विषय यही है कि विद्यालय में अध्ययनरत कक्षा 9 से 12 के विद्यार्थियों हेतु गृह कार्य। उपयुक्त विषय के अंतर्गत प्रासंगिक सम आदेश दिनांक समसंख्यक आदेश दिनांक अठारह नौ बीस द्वारा अध्ययन की निरंतरता को बनाए रखने के लिए विद्यार्थियों को पाठ्यपुस्तक, इस्माइल अध्ययन सामग्री, ई कक्षा डिजिटल सामग्री उपलब्ध करवाई जा रही है। इस अध्ययन में उत्पन्न जिज्ञासाओं के समाधान हेतु कक्षा 9 से 12 के विद्यार्थियों को अभिभावकों की सहमति से विद्यालय में दिनांक 21 नौ 2020 से आने की अनुमति प्रदान की गई थी। मतलब 21 नौ 2020 को एक निदेशालय ने आदेश निकाला कि कक्षा 9 से 12 के विद्यार्थी मार्गदर्शन के लिए अभिभावक की सहमति से स्कूल आ सकते हैं। इसी की निरंतरता में समसंख्यक परिपत्र दिनांक आठ बारह दो हज़ार बीस सत्र 2020-21 के लिए कक्षा एक से बारह की परीक्षा योजना, पेपर पैटर्न और अंक योजना को संशोधित किया गया। कितनी तारीख को? आठ बारह दो हज़ार बीस को। कि परीक्षा की योजना क्या रहेगी, परीक्षा का पैटर्न पेपर का कैसा रहेगा और अंक योजना कैसी रहेगी, यह भी आदेश आया। संशोधित अंक योजना के अनुसार आंतरिक मूल्यांकन के अंक का आधार गृह कार्य को बनाया गया है। तो यहाँ इस बात को आप नोट करें कि संशोधित अंक योजना का योजना के अनुसार, संशोधित अंक योजना के अनुसार आंतरिक मूल्यांकन के अंक का आधार गृह कार्य को बनाया गया है। मतलब आपका प्रथम टेस्ट, द्वितीय टेस्ट, तृतीय टेस्ट और जो अर्धवार्षिक परीक्षा होती है उनके जितना भी अंक भार बनता है वो अंक भार किसके आधार पर तय होगा? गृह कार्य के आधार पर। तो आपके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है कि आप सभी विषयों का गृह कार्य है वो नियमित रूप से बढ़िया ढंग की नोटबुक में करते रहें, क्योंकि इस नोटबुक में किया हुआ गृह कार्य ही आपके अंकों का आधार बनेगा। कक्षा एक से पाँच हेतु स्माइल टू कार्यक्रम चल रहा है। कार्य पुस्तिकाओं में भी गृह कार्य उपलब्ध करवाया जा रहा है, लेकिन अभी तक कक्षा नौ से बारह तक कोई इस प्रकार का शिक्षण व्यू नहीं रखा गया था। लेकिन अब निदेशालय ने इस आदेश के तहत इसको भी स्पष्ट कर दिया है। तो कक्षा नौ से बारह के विद्यार्थियों को गृह कार्य देने और उसे जांचने के संबंध में निम्नानुसार कार्रवाई की जानी है, मतलब इस प्रकार ये काम होगा। तो इसमें क्या होगा? तो इसमें सबसे पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि यह गृह कार्य समस्त संस्था प्रदान, चाहे सरकारी स्कूल है या गैर सरकारी, सत्र 2020-21 के बकाया कार्य दिवस, मतलब इस आदेश के निकलने के बाद कितना समय रहा है, उस कार्य दिवस और समय के अनुरूप बोर्ड द्वारा नवीन संशोधित पाठ्यक्रम पर आधारित गृह कार्य विषय अध्यापकों के द्वारा अपने स्तर पर तैयार किया जाएगा। मतलब जो भी विषय अध्यापक है वो इस समय अवधि में अपने स्तर पर गृह कार्य तैयार करके विद्यार्थियों को उपलब्ध करवाएँगे। विद्यार्थी द्वारा गृह कार्य किया गया गृह कार्य का आधार जब जो शिक्षक गृह कार्य उपलब्ध करवाएगा और विद्यार्थी गृह कार्य अपनी नोटबुक में करेगा, उस गृह कार्य के आधार पर परीक्षा में आंतरिक मूल्यांकन के अंक प्रदान किए जाएँगे। तो आपके लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आप गृह कार्य को बड़ी तल्लीनता के साथ करें, यही आपके आंतरिक मूल्यांकन का आधार होगा, चाहे वह आधार लोकल परीक्षा का हो या फिर आपके सत्रांक का हो। तो सत्रांक में भी यह गृह कार्य है वो आपके काम आएगा।
दूसरा पॉइंट कह रहा है कि प्रदत्त गृह कार्य हेतु विद्यार्थी अपनी विषयवार नोटबुक संधारित करेगा। हर विषय की अलग अलग नोटबुक संधारित करेगा और जिसे सप्ताह में एक बार जांचा जाएगा। साप्ताहिक उस नोटबुक की जाँच करेगा संबंधित विषय अध्यापक। तीसरा पॉइंट कह रहा है कि विषय अध्यापक विद्यार्थी की जिज्ञासा के समाधान के अतिरिक्त यदि किसी विद्यार्थी की कोई जिज्ञासा है, कोई चीज़ समझ में नहीं आ रहा है तो उसका समाधान तो करेगा ही, इसके अतिरिक्त गृह कार्य देने और गृह कार्य की जाँच भी आवश्यक रूप से करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि उक्त गृह कार्य साप्ताहिक हो तथा साप्ताहिक रूप से ही जांचा जाए। मतलब साप्ताहिक गृह कार्य होगा और साप्ताहिक रूप से ही इसकी विषय अध्यापक द्वारा जाँच की जाएगी। आगे का पॉइंट कह रहा है कि गृह कार्य देते समय इस सत्र हेतु तय किए गए परीक्षा एवं पाठ्यक्रम का ध्यान रखा जाएगा। मतलब बोर्ड द्वारा संशोधित किया गया पाठ्यक्रम है, उसी में से विद्यार्थी को गृह कार्य दिया जाएगा और उसी गृह कार्य को विद्यार्थी अपनी नोटबुक में लिखेगा। इस बात का विशेष ध्यान रखना है। आगे इस पॉइंट में कहा गया है कि परिपत्र में प्रस्तावित परीक्षा की संभावित समयावधि को ध्यान में रखते हुए पाठ्यक्रम को मासिक गृह कार्य में विभाजित कर लिया जाए। मतलब परीक्षा में कितना समय रहा है, कितना अपने को समय मिल रहा है, उसके अनुसार पाठ्यक्रम को हर महीने के अनुसार विभाजित कर लिया जाए, जिससे संपूर्ण संशोधित पाठ्यक्रम का गृह कार्य हेतु अभ्यास का समय मिल सके। मतलब यदि हम मानते हैं कि परीक्षा में अभी चार महीने बचे हैं तो उस पाठ्यक्रम को चार भागों में बांट ले ताकि हर महीने के अनुसार वह पाठ्यक्रम पूरा हो सके। आगे इस परिपत्र में और क्या कहा है, कक्षा 11 और 12 के जिन विषयों में प्रायोगिक परीक्षा का प्रावधान है, मतलब प्रैक्टिकल परीक्षा जिनमें होती है, उन विषयों के विद्यार्थी जिज्ञासा समाधान हेतु विद्यालय आने के साथ प्रति सप्ताह एक प्रायोगिक अभ्यास कार्य भी कर सकेंगे। तो ऐसे विद्यार्थी जिज्ञासा समाधान हेतु विद्यालय आ सकेंगे और प्रत्येक सप्ताह में एक प्रैक्टिकल कार्य भी वो वहाँ पर कर सकेंगे। इसके बाद आगे कहा है कि संस्था प्रधान और विषयाध्यापक पारस्परिक समन्वय यानी आपसी तालमेल से गृह कार्य का विद्यार्थीवाद विद्यार्थीवार रिकॉर्ड भी संधारित करेंगे। मतलब किस विद्यार्थी ने कितना गृह कार्य किया है, उस गृह कार्य के प्रति वह कितना समर्पित रहा है, उसने कितना पूर्ण लगन के साथ गृह कार्य किया है और उस गृह कार्य की उसकी गुणवत्ता कैसी है, इस बात का रिकॉर्ड इस बात का रिकॉर्ड संधारित होगा ताकि आंतरिक मूल्यांकन में अंक प्रदान करते समय मेहनत करने वाले और गुणवत्तापूर्ण शिक्षण करने वाले विद्यार्थियों को सही अंक मिल सकें, इसके लिए रिकॉर्ड भी संधारित होगा। संबंधित ब्लॉक और जिले के अधिकारियों को स्माइल टू के तहत जब भी पर्यवेक्षण हेतु या निरीक्षण हेतु विद्यालय आवंटित किए गए हैं, उनमें वो निरीक्षण के लिए आएंगे तो कक्षा एक से आठ तक का वो निरीक्षण करेंगे। इसके साथ ही कक्षा नौ और बारह के गृह कार्य की प्रगति का भी वे पर्यवेक्षण करेंगे, इस बात का भी उन्हें निर्देश दिया गया है। बोर्ड और वार्षिक परीक्षा में आंतरिक मूल्यांकन का आधार गृह कार्य है। निदेशालय ये बार बार कह रहा है, इस बात को आप नोट कर लें कि बोर्ड परीक्षा है या अन्य कक्षा नौ और ग्यारह की परीक्षा वार्षिक परीक्षा है, उसमें आंतरिक मूल्यांकन का आधार गृह कार्य ही होगा। मतलब गृह कार्य के आधार पर ही सत्रांक जाएंगे और गृह कार्य के आधार पर ही अर्धवार्षिक परीक्षा, प्रथम, द्वितीय और तृतीय टेस्ट के जो अंक है वो प्रदान किए जाएंगे। अतः सभी संस्था प्रधान ये सुनिश्चित करें कि विद्यालय के सभी विद्यार्थियों को सभी विषयों को गृह कार्य प्राप्त हो और उसे जांचा जाए। संस्था प्रधान सभी शिक्षकों और विद्यार्थियों को नवीन संशोधित पाठ्यक्रम से अवगत कराना भी सुनिश्चित करावें। तो प्रिय विद्यार्थियों, यह था इस निदेशालय से निकले हुए ऑर्डर में, इस प्रेस नोट में जो था वो मैंने आपको बताया। तो इसके बाद मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप यदि किसी प्रकार के भ्रम में हैं तो वो भ्रम छोड़ें। परीक्षा होगी, हाँ हो सकता है वह महीना दो महीना लेट हो जाए, लेकिन संशोधित पाठ्यक्रम के अनुसार होगी। और आप गृह कार्य करने में, अपनी नोटबुक संधारित करने में, अपने विषय अध्यापकों के साथ गृह कार्य को साझा करने में किसी प्रकार की कोताही नहीं बरतें, क्योंकि यदि आप कक्षा नौ और ग्यारह के विद्यार्थी है तो आपके तीनों टेस्ट और अर्धवार्षिक परीक्षा है, उसका अंक भार आपका गृह कार्य ही तय करेगा। और यदि आप बोर्ड के विद्यार्थी हैं कक्षा दस और बारह के, तो आपके सत्रांक है वह इस गृह कार्य के आधार पर ही दिए जाएंगे। तो सही ढंग से पढ़ें, गृह कार्य करें, समय पर उसकी जांच कराएं और अपने अध्ययन को है वो सुचारू रूप से जारी रखें। धन्यवाद।